एक भक्त उत्तम से सर्वोत्तम तभी बनता है जब वो आलोचना या निंदा को सुनता है, सहन करता है, उसका स्वीकार करता है, लेकिन अपने लक्ष्य और ध्येय से हटता नहीं है। वही भक्त उत्तम से सर्वोत्तम बनता है। वास्तविक हर एक भक्त एक साधु पुरुष होता है, हर भक्त, क्योंकि जो गुण एक साधु पुरुष में होने चाहिए उसको ही धारण करने का मार्ग है bhakti marg, और हर भक्त उसको पाने का प्रयास करता है। पाना ही जरूरी है, तब तक कोई साध्य नहीं है। को आलोचना और निंदा सहजता से स्वीकार करना है, लेकिन हमें दूसरे की नहीं करनी है। उसको सहज स्वीकार करो। वास्तविक की आलोचना और निंदा आपके चरित्र को बनाती है, इसमें महत्वपूर्ण भूमिका बना जाती है आलोचना, निंदा। तुम्हारी आंखों से, नेत्रों से तुम खुद का प्रतिबिंब देख पाते हो, लेकिन जब आलोचना होती है तो तुम्हारे जो अवगुण है उनकी तरफ तुम्हारा ध्यान जाता है। तुम्हें क्या करना चाहिए इसका मार्गदर्शन होता है जब आलोचना होती है तो, जब कोई निंदा करता है तब आप खुद का अवलोकन करते हो कि हमें क्या करना चाहिए, और इसी से वो उत्तम से सर्वोत्तम बनने का प्रयास करता है। एक जगह कबीर ने लिखा है कि Nindak Ne rakhiyo, Nindak Ne rakhiyo Angan Kati Chaviye, Angan Kati Chaviye, बिना पानी Sabun बिना nirmal Mann dhoiye।
मतलब होता है कि Nindak को, आलोचक को अपने पास रखना चाहिए, क्योंकि ये बिना पानी और साबुन के आपको धोता है, आपको निर्मल बनाता है, आपको शुद्ध बनाता है। भक्त एक साधु पुरुष होता है, इसका मतलब उसे वन में जाना नहीं है, sanyas लेना नहीं है। इस संसार में रहकर भी साधु पुरुष के गुण को प्राप्त करना है। तब तक bhakti marg का कोई उपयोग नहीं है। यह bhakti marg ही आपको एक साधु पुरुष जैसा रूप, गुण प्रदान करता है। हर भक्त को साधु पुरुष बनने का प्रयास करना चाहिए। इसका मतलब यह नहीं कि संसार से भाग जाना है। संसार में रह के कुटुंब के साथ, अपने परिवार के साथ सारे रिश्ते नाते निभाते निभाते उसको एक साधु पुरुष बनना है। हमेशा इसका ध्यान रखना है। आलोचना और निंदा सहन करना है, ना कि किसी और की करनी है। यह आलोचना और निंदा आपको चरित्र को और आपको बहुत सुंदर बनाती है। Loka Samasta Sukhino Bhavantu. Loka Samasta Sukhino Bhavantu.
समस्तलोका सुखिनो भवन्तु।